हलो दोस्तों अगर आप इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब चरूर कर लें और बिल आइकन को प्रेस करें तो चलिए दोस्तों देखते हैं आज के इस वीडियो में क्या है कि दोस्तों जैसे कि आप लोग जानते के विहार पुलिस रिजल्ट जो है ओट हो गिया है और आप लोग देख भी लिएंगे होंगे लेकिन फीजिकल टेस्ट में कुछ बदला हुआ है आए देख लेते हैं आज की न्यूज पेपर अगरदानिक जागरन आप देखिएगा त पांच फरवरी के न्यूज में तो चलिए बता देता हूं मैं कि क्या है क्या है परिवर्त या नहीं है देख लेते हैं तो मैं आपको पूरी जानकरे बता दे रहा हूं बिहार पुलिस में 9900 सिपाई के न्यूक्ति के लिए लिए लिखित परिशा का परिणाम घोसित हो तो 16 फरवरी 19 फरवरी से जो है पटना में गर्दनीबाग जो है इसकोल है वहां पर सेंटर दिया है तो बता दे रहा हूं आगे मैं तो पूरे अंग दिये जाएंगे कैसे उची कोद गोला फेंक में आवसत से स्रिष्ट परदसन करने वाले को ही पूरे अंग दिये जाएंगे जिहां दोस्तों अगर आप फिजिकल में पास हो जाते हैं तो जो अच्छा परदसन करेगा उसको जड़ा प्रिफेंस दिया जाएगा यह विवस्ता बिहार पुल कैसे 50 अंग गोला फेंक के लिए 25 जिया हैं धजिए दोस्तों गोला फेंक के लिए 25 पचीस जंग और दन्ue के लिए 50 जंग है तथा उची कूद के लिए 25 जंग के लिए 25 нужно 29 परवरी से राजदहन में दिया देखे दोस्तों इस फरवरी जिराजधानी के गरदनी भाग पटना है इसकील में परिशर में परिक्राश रोगे ऊँची कूद महिलाओं के लिए निर्धारित देखें महिलाओं के लिए क्या दिया है फीमेल कंडिडेट के बात करें तो रिचे तीन फिट कूदना 3.4 पिट अगर कुटते हैं तो 13 मिलेगा 3.4 से 3.8 पिट अगर कुटते हैं female कंडिरों तो 17 रंग 3.8 चार पिट तक 21 संग तो जितना हाई जम्प करेगा उतना इसे और हो देख कर मिलेगा 4 पिट अध्यक अगर कुटते हैं तो 25 अंग ते फूल अंक जो है आपको चार फिट से अधिक कुदने पर मिलेगा उसके बाद देख लेते हैं और जानकारी आफ मेल कंडिडेर के बाद करें तो सभी कोटी के पुरूसों के लिए दौर पुर्ण अंक 50 दौर की दूरी 16 मिटर अधिकतम समय 6 मिनट का होगा देखे दोस्तों इसमें भी कुछ देख लेते हैं तो 5 मिनट के अंदर दौर पुरी करने वाले को मिलेंगे पूरे 50 अंक आप देख लेते हैं कि 5 मिनट से 5.20 मिनट में दौर पुर्ण करने वाले को मिलेंगे 40 अंक यहां देखिए 5 मिनट में पुरा कर ले तो 50 अंक मिलेंगे और 20 सकन्ड अगर जैदा समय आप लेते हैं तो 40 अंक मिलेगा मतलब 10 अंक बाएगा ठीक है उसके बाद अगर यहां देख लेते हैं 25 बीस मिनट में 40 अंक मिलेंगे 5.20 से 5.40 मिनट में अगर 5 मिनट 40 सेकंड समय ले रहे हैं आप तो उसके लिए मिलेंगा आपको 30 अंक यहां देखिए अगर 5 मिनट 40 से 6 मिनट में दौर पूर्ण कर लेते हैं तो आपको मिलेंगे 20 अंक तो जितना कम समय में दौर येगा उतनी जैदा अंक मिल लही है जितना जैदा समय ले रहे हैं उतने कम अंक मिल ले है 40 सकेंड ले जाएगा तो माद 20 अंक मिलेगा आपको अगर 6 मिनट में दौर पूरी करते हैं अगर 6 मिनट लग जाता है आपको दौर करने में दोस्तों आपसे बस यह रिक्विष्ट है आगे देख लेते हैं सभी खोटी की महिलाओं के दौर दौर की दूरी 1000 मीटर होगी अधिक्तम 6 मिनट निर्धारित अंक 50 तो महिलाओं के लिए दिया है 1000 के दूरी अधिक्तम समय 6 मिनट देख लेते हैं कितना मिनट दोरने पर कितना अंक मिलेगा तो पांच मिनट में पूरी करने पर 50 अंक मेल अगर 5.20 से लेकर 5.40 मिनट में पूर्ण करने पर मिलेगे 40 अंक 5 मिνεट, 40 मिनट से 6 मिटर में पूर्ण करते हैं तो उसे 20 हैंगा अगर 6 मिनट पूरा समय ले लेते हैं तो यह ती महिलाओं के लिए रुणिंग उसके बाद गोला फ्हेंक कि महिलाओं के लिए गोला का कितना वजन रहेगा उसकी जानकारी देख लेते हैं यहाँ देखे गोला फेक मही लाओं के लिए गोला का वजन बारा पॉंड बारा पॉंड रहेगा उसके बाद इसे कम से कम 10 फीट की दूरी निर्धारित की गई है तो 10 से 11 फीट अगर आप फेकते हैं तो 9 अंक मिलेंगे ठीक है उसके बाद 11 से 12 फीट अगर फेकते हैं तो 13 अंक 12 से 13 फीट फेकते हैं 17 अंक 13 से 14 फीट 21 अंक दोस्तों यहाँ देखा जा रहा है कि आप जितना जैदा दूर फेकिएगा 12 वैसे तो फेकते हैं दिया जा रहा है 14 फीट तक हायस्ट मार्क है उसके बाद आज जानकारी मैं आपको बता दे रहा हूं दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करते जाएगा आपसे बस मेरा यहीं उमीद है मैं हमें साथ कोसिस करता हूं कि आप लोग तक लेटिस्ट इनफॉर्मेशन पहुंचे तो गोला फेंक फीमेल की बात करते हैं तो इसके लिए गोला फेंक पूरुस अधिक्तम अंक 25 अंक का होगा गोला सोला पॉंड का होगा तो सोला से सतरा फीट के लिए 9 अंक दिया जाएगा सतरा से अगर 18 फीट फेकते हैं तो 13 अंक 19 फीट फेकते हैं तो 17 अंक और 20 feet फेकते हैं तो 21 अंग और 20 feet से अधिक फेकते हैं तो आपको मिलेंगे पूरे के पूरे 25 अंग ये थी female या करते हैं male candidate का sort put का detail उसके बाद होते हैं high jump के बारे में female के बारे में बता दे रहा हूं कि उची कूद पूरूसों के लिए निउन्तम उचाई 4 feet हैं और Own-langer 25 अगर आप 4 से चार पीट तक कूदते हैं तो 13ASE मिलेंगे चार प्ड पूरंड सी पृट कूदते हैं तो सटर्रा मिलेंगे चार पिएब ओन्योंड से पांच से हीट है हई जंप करते हैं तो 21 अंग मिलेंगे अगर पांच फिर से अधिक आपको ते हैं तभी 25 संक भी लेंगे ते यहां देखिए वहाँ पे एक पे एक वाइज रहेंगे आपको अधिक से अधिक पढ़ियां परदसन करना है जिसके तभी आप जो है उसमें क्वालिफेक कर पाईएगा वरना दुनिया में तो असफरदाओं के कमी नहीं है एक पे एक इनसान मिल जाएंगे आपको ता आप जितना कोशिस करेगा जितना बढ़ियां आपका फिजिकल परदसन अच्छा रहेगा उतनी मेरिट में ना माने के ज़्यदा चांस रहेगी दोस्तों वीडियो में जानकर ये अच्छी दी गई थे ते चैनल को सब्सक्राइब कर ले वीडियो लाइक कर ले थैंक यू